Welcome to Study Companion. Channel को Subscribe करें और साथ में बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि फ्यूचर में अपलोड होने वाली तमाम videos का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।
अस्सलाम वालेकुम students, how are you? I hope you will be fine.
So student, look at page number 200, unit number 7, Fundamentals of Geometry. Look at exercise 7.4 today. Look at question number 1. Fill in the blank. A part, if triangle ABC is equal to triangle FDE then, यानी अब आपने यहाँ पे सिंपल छोटी सारी जो ट्रायंगल है वो ड्रॉ कर लेंगे। सबसे पहले जो आपने ट्रायंगल का नेम राइट करना है वो A B and C write करेंगे। दूसरी ट्रायंगल ड्रॉ करेंगे, उसके बाद उसका नाम एफ डी और ई करेंगे ताकि आपको एंगल्स को और इन फिलिंग ब्लैंक्स को सॉल्व करने में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। ओके, तो सबसे पहले आपने राइट करना है फर्स्ट ब्लैंक है A B is equal to F D. A B के सामने क्या है एंगल एफ डी है, आपने वो राइट कर दिया। इसी तरह से बी सी पार्ट है, इसके सामने इसकी ये राइट साइड है तो आपने बी सी इसकी क्या होगी डी एंड ई राइट कर देंगे। इसी तरह से इसका एंगल जो लेफ्ट साइड पे एंगल ए सी है तो इसका क्या होगा एफ और ई, वो राइट कर दिया आपने थर्ड ब्लैंक में। इसी तरह से एम एंगल ए, अगर इसकी ये फर्स्ट एंगल है तो इसका फर्स्ट एंगल क्या होगा एम एंगल एफ। इसी तरह से अगर इसका एंगल बी है तो इसका ये इस साइड पे एंगल डी होगा जो कि आपने राइट कर दिया। इसी तरह से अगर इसका एंगल सी है तो आपने अपर कॉर्नर में इसका क्या होगा एंगल ई, ये आपने ब्लैंक इस तरह से फिल करनी है। अब उसके बाद बात होती है in triangle P Q R, the triangle included between side P R and Q R. तो यहाँ पे जो दोनों की जो सेम आपके पास जो दोनों में साइड आ रही है वो क्या है आर है, इसलिए आपने एम एंगल आर राइट कर लेंगे। इसी तरह से सी पार्ट है in triangle D E F the side included between angle E and angle F is, तो आप इसे क्या लिखेंगे एंगल एम ई एफ। इसके बाद आपने अब राइट करना है डी पार्ट में if A B is equal to Q P, M angle B is equal to M angle P, B C is equal to P R, then by, यहाँ पे अब आपके पास साइड्स कितनी दी हुई हैं, ये आपके पास टू साइड्स हैं और एक एंगल है, इसलिए आप इसका नाम लिखेंगे S A S is equal to S A S, यानी S for one side, A for angle and next S है सेकेंड साइड के लिए। इसी तरह से लास्ट पे angle A is equal to M angle R, angle B is equal to angle P, A B is equal to R P, then अब यहाँ पे आपके पास टू एंगल्स हैं और एक साइड है, इसलिए then by A S is equal to A S A. Congruence condition triangle A B C is equal to R P and Q, यानी यहाँ पे आपके पास दो एंगल होंगे और एक साइड होगी, इसलिए यहाँ टू टाइम्स आपके पास ए राइट है और S for one side of. अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू है, in figure the pairs of corresponding equal parts is a pair of triangles are shown with similar markings. Specify the two triangles which become congruent. Also write the congruence of the two triangles in symbolic form. अब यहाँ पे आपने बताना है कि कौन कौन से एंगल्स एक दूसरे के ट्रायंगल्स एक दूसरे के इक्वल है। तो यहाँ पे सबसे पहले A B and C triangle, ये किसके इक्वल है D E and F triangle के बाय। अब यहाँ पे सारी आपके पास साइड्स हैं, इसलिए आपने इसको लिखा by S S S is equal to S S S, यानी यहाँ पे थ्री साइड्स हैं और एस फॉर साइड।
अब यहाँ पे नेक्स्ट है एक्स वाई जेड, यहाँ पे ट्राई, ये राइट ट्राइंगल है, ठीक है, एक्स वाई एंड जेड, तो ये किसके इक्वल होगी, डी ई एंड एफ, ये राइट ट्राइंगल्स हैं, ये सिंपल ट्राइंगल्स थी, तो ये भी इक्वल होगी by S S A is equal to S S A. यहाँ पे आपके पास 90 का एंगल है, एक एंगल दिया हुआ है और टू साइड्स दी हुई हैं, इसलिए आपने इसका नाम S S A is equal to S S A write कर दिया। अब नेक्स्ट में है triangle A B C try is equal to triangle C D A, यानी A B C is equal to C D and A triangle, और यहाँ पे भी आपके पास टू एंगल्स हैं और आपके पास वन साइड है। उसके बाद लास्ट पे बात हो रही है पी क्यू टी ट्राइंगल और फिर उसके बाद है एस आर टी ट्राइंगल। यहाँ पे अब आपके पास साइड्स कितनी हैं, यहाँ पे टू साइड्स हैं और वन एंगल है। और आपने इसके आंसर्स में इसके यानी फिगर्स आपको दी गई होंगी और आपने सिर्फ आंसर बताना कि कौन सी ट्राइंगल की साइड्स कितनी हैं, एंगल्स कितने हैं और ट्राइंगल्स के नेम्स राइट कर देंगे।
So practice question number 1 and 2 and write on your copies. Thank you.
Do like and comment on video and don't forget to share and subscribe Study Companions. Thank you.